हले एवरीवन वेलकम टू ब्राइट आई के ऊच्छ अचाहिक आच राजणितिक परमुख को क्या बोलते हैं मुंडा बोलते हैं सबसे पहले पढ़ेंगे वह यह पढ़ेंगे कि सरद चंद राय के अनुसार मुंदा का आगमन 600 BC में हुआ था इनका मुल निवासी जो है यह तिबत के मुल निवासी है ठीक है अगर अब यह की बात करें तो यह जार्खन की 30 सारवधिक जन संख्या वाली जन जाती है जिसका टोटल पॉपूलेसर आपका 14.56 परसेंट है अब बैसिकली मुंदा का बोले तो मुंदा लोग सबसे पहले जब यहां आया थे तो इन लोगों ने जंगलों को साफ किया और जंगलों को साफ करके इन्हों ने खेती युक्त भूमी का निर्मान किया अब देखिए अब इसम ईक में इस देखते हैं तो इसकी भूमी को खुटकटी भूमी कहा जाता था इननके को अफिर मुदाव सब्सक्राइब का सब्सक्राकर के चुच्छा measlo dot बिस्तार की बात पर तो इसका भवलिक बिस्तार रांची गुमला सिम्डेगा पस्मी सिंभूम और सराय के लाग खरसावा पर किनका बिस्तार है अब देखें नेक्ट देखते हैं कि मुन्दा के गाउं के लोगों को हातु कहा जाता है तो यह दो तीन पॉइंट को नोटिस कर देखें मुंदा राज की अस्थापना कब हुए और कैसे तो यह नाम की सिरा मुंदा के द्वारा हुआ है जिसका पशासन सूतिया थे और यही और इनहीं के नाम पर मुंदा राज का नाम सूतिया नागखंड प्ढ़ा तो आप इससे अच्छी से रिविजन कर लेजेगा कि सुतिया नाखंड क्या है या तो फिर मुन्डा की अस्थापना किस परसासन के अनुसार हुआ है तो वह आपका हुआ है सुतिया राजखंड के द्वारा तो यह था आपका मुन्डा प्रणाले से रिलेटेट कुछ बेसिक इन्फरमेशन को आप के लिए यूज कर सकते हैं नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इससे रिलेटेट कुछ बहुत ही इंपोर्टेंट को इस्टाडी करेंगे जो आपके एक्जाम पॉइंट से बहुत ही ज्यादा इंपोर्टेंट होगे तो उस वीडियो को मिस्स मत कीजिएगा और इससे पहले ज इसक्रिशन वक्त में दिया हुआ है वहां से कि आप संभूर्ण वीडियो को इस्टाडी कर सकते हैं तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक इंपोर्टेंट कापिक के साथ थांस पूर वाचिंग लाइक सेरे और सब्सक्राइब राइट आइक्यू